नमस्कार दोस्तों, तो हम आज एक और नए रिक्वायरमेंट के साथ लाए हैं। I hope आप लोग बहुत से बहुत इस कैंपस का लाभ उठावे और अच्छे से फॉर्म भरे और अपने करियर में बहुत आगे जाए। तो I hope हम लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा सबको रोज़गार मिले, तो इसी तरह से हम दिखाते रहते हैं। तो आप चलिए हम लोग एक नए रिक्वायरमेंट को देखते हैं, उसके नोटिफिकेशन को पढ़ते हैं और I hope जो एलिजिबिलिटी होगी उसको फॉलो करते हुए आप लोग फॉर्म फिलअप करेंगे और उसका पास करके आप एक अच्छे ऑफिसर में जाएंगे और अच्छे पोस्ट पर जा कर के अपने लाइफ को सफल बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं। ये रहा किसके लिए है, Indian Air Force के लिए है ये रिक्वायरमेंट। ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है of group C civilian post in IAF। तो देख सकते हैं यहाँ क्या किसके किसके लिए है। पोस्टल एड्रेस सब ये सब दिए हुआ है, कहाँ कहाँ पर भेजना है, पोस्ट क्या है तो देख सकते हैं कुक है, ठीक है, और मेस स्टाफ है, मल्टीटास्किंग है, एमटीएस के लिए है। इसमें एक एक पोस्ट है, तो किसके लिए कितना है तो देख सकते हैं सारा चीज़, ठीक है। उसके बाद प्रेसिडेंट ऑफिस के लिए भी है न्यू दिल्ली में के लिए, तो हिंदी टाइपिस्ट और मल्टीटास्किंग के लिए चाहिए। इसमें एक और दो पोस्ट है, देख सकते हैं यहाँ। और एयरफोर्स कमांडिंग ऑफिस के लिए भी है, तो यहाँ देख सकते हैं किसके लिए है, मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए है और हाउस कीपिंग के लिए है। उसके बाद नेक्स्ट में देख सकते हैं air officer commanding air force station Sohna road Gurugram के लिए भी है। उसके लिए उसमें कौन कौन सा पोस्ट है, कुक है, ऑर्डिनरी ग्रेड, ठीक है, मल्टीटास्किंग स्टाफ, मेस स्टाफ, ये सब है। तो इसके बाद प्रेसिडेंट ऑफिस, ठीक है, तो Hindi typist, multitasking staff, house keeping, ये सब अगर जिसको भरना है तो आप लोग डायरेक्ट पोस्ट कर सकते हैं इसको पोस्टल ऑफिस के द्वारा, ठीक है। ये सब देख सकते हैं, painter, typist, store keeper, carpenter, ये सारा पोस्ट पोस्ट करने का ये आपको एड्रेस दिया है। ये सारे आप पोस्ट भर करके इस पर आप एड्रेस पर भेज सकते हैं। ये सारा देख लीजिए पोस्ट कौन कौन सा है। एलडीसी है, सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट है, एस स्टोर का है, स्टोर कीपर का है, ड्राइवर का है, कुक का है, कारपेंटर, हाउस कीपिंग का है, मेस का है, मल्टीटास्किंग का, ये सारा देख लीजिएगा पोस्ट। जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है वो आप लोग भर सकते हैं। और ये सब यूएन ये सब मतलब दिखा हुआ है, इसका फुल फॉर्म दिया हुआ है, you are का मतलब क्या होता है, ओबीसी का, ये सब क्या है, जिसके लिए जितना पोस्ट है आप भर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं किसके लिए ब्लाइंडनेस के लिए कितना बेंच मार्क दिया गया है, तो सारा चीज़ देख लीजिए। एज रिलैक्सेशन, इसका एज लिमिट क्या दिया हुआ है, अठारह से पच्चीस साल के अंदर होना चाहिए, ठीक है। उसमें एस सी ओ बी सी के लिए तीन साल बेनिफिट है, रिलैक्सेशन है। उसके बाद पाँच साल एस सी एस टी के लिए, दस साल है फिजिकल हैंडीकैप के लिए।
तो ये देख सकते हैं। उसके बाद डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय के लिए भी चालीस वर्ष फॉर you unreserved के लिए है, तैंतालीस साल ओबीसी के लिए है। तो ये सब चीज़ देख सकते हैं, सारा क्वालिफिकेशन दिए हुआ है, किसके लिए कितना क्वालिफिकेशन है। ये पे जो किया जाएगा लेवल फोर का पे किया जाएगा, ठीक है। और इसमें क्या है, graduate of recognise university for store के लिए एक्सपीरियंस भी चाहिए इसके लिए, ठीक है। एलडीसी के लिए ट्वेल्व क्लास चाहिए और स्पीड टाइपिंग भी चाहिए थर्टी फाइव इन इंग्लिश और thirty word per minute in Hindi on computer में चाहिए। तो ये सारा चीज़ देखिए, हिंदी टाइपिस्ट के लिए भी है, ट्वेल्व पास होना चाहिए इसके लिए। उसके बाद प्लस टू ये भी पास होना चाहिए, स्टोर कीपर के लिए एक्सपीरियंस होना चाहिए कुछ। सिविलियन मैकेनिकल के लिए भी है, ट्रांसपोर्ट ड्राइवर के लिए भी है, तो ये देख सकते हैं। मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हैवी व्हीकल का, must possess professional skill in driving, उसके बाद उसके लिए एक्सपीरियंस भी चाहिए कुछ। उसके बाद कुक ऑर्डिनरी ग्रेड का देख सकते हैं, इसमें भी मैट्रिकुलेशन मांगा है और विथ ए सर्टिफिकेट और diploma in catering one year experience trade में चाहिए। तो उसके बाद देखते हैं पेंटर के लिए tenth pass from a recognise board और इंस्टीट्यूट से चाहिए। उसके बाद कारपेंटर के लिए भी टेंथ पास चाहिए, आईटीआई का सर्टिफिकेट भी चाहिए, इसके लिए भी आईटीआई सर्टिफिकेट चाहिए। हाउस कीपिंग के लिए कोई भी मैट्रिकुलेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो देख लीजिएगा, मेस के लिए भी है दिया हुआ मैट्रिकुलेशन, वन ईयर एक्सपीरियंस चाहिए, वेटर और washer up from an organisation, that में किसी ऑर्गेनाइजेशन एक साल का वेटर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जैसे कोई होटल होता है ना, उसमें आप करते हैं जो इंस्टीट्यूशन अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है तो वहाँ से आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मिल जाती है। तो आप सपोज that मान लीजिए अगर ताज होटल से करते हैं तो क्या आपको एक्सपीरियंस नहीं देगी कि हाँ आप यहाँ का कुक है, यहाँ में वेटर का काम करते हैं। उसके बाद एमटीएस का है तो इस तरीके से इसका भी देख सकते हैं टेंथ मांगा गया है। चलिए सिलेक्शन देख लेते हैं क्या होगा। Application will be scrutinised in terms of age limit, ठीक है। मिनिमम क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट ये सब सारा चीज़ दिए हुआ है, कैसे प्रोसेस है, रिटन टेस्ट होगा। एलिजिबिलिटी जो है रिक्वायर भी appear written test, written test के आधार पे होगा, ठीक है। उसके बाद उसमें क्या रहेगा, एलडीसी के लिए general intelligence, English language, numerical aptitude, general awareness, ये सब रहेगा। तो आप देख लीजिए पूरा डिटेल अच्छे से। इसका लास्ट डेट है, जैसे आज पोस्ट हुआ है तो आज से तीस दिन के बाद तक रहेगा। तो हम लोग देखते हैं आगे क्या होता है। How to apply, देखिए क्या कह रहा है, कैसे अप्लाई करना है। Can any one above air force station on choice subject, मतलब आप ऊपर में जो भी वैकेंसी देखे हैं उसको एक में से कोई चूज कर लेना है, उसको भर करके फॉर्मेट में हिंदी या इंग्लिश में उसको क्या करना है, जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट है उसके डॉक्यूमेंट के साथ अटैच करके उसको पोस्ट कर देना है बाई पोस्ट, ओके। तो जो भी है वो सबका जीरोक्स देंगे, कोई भी ओरिजिनल आप सर्टिफिकेट कभी नहीं देंगे किसी भी जॉब में।
तो हम लोग आप लोग हमेशा सचेत करना चाहते हैं कि किसी भी तरह का कोई भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट मांगे तो कभी नहीं दीजिए, क्योंकि जब आपको आपका फेस इंटरव्यू होता है ना, फेस टू फेस इंटरव्यू, उस समय आप शो कर सकते हैं, बट उस समय भी लेगा नहीं आपका। तो इसीलिए आप लोग बी अवेयर रहेंगे, तो देखेंगे, इस सब का ध्यान रखेंगे। ये देखिए आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है, format of application, Covid nineteen का भी ये सब ख्याल रखेंगे, ठीक है। देखिए ये एप्लीकेशन ये सब भर दीजिएगा, सारा चीज़ भर करके अगर कहेंगे तो हम आपको इसका भी एक वीडियो बना देंगे सेपरेट। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो ज़रूर भरे और इसका आप लोग इसमें ज्वाइन करें जल्दी से जल्दी जितना हो सके। तो बस आज के लिए इतना ही है और चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट आपको जॉब में मिलेंगे, नेक्स्ट आप वैकेंसी जब नोटिफिकेशन आएगी तो हम उसमें आप लोगों से मिलेंगे। आज के लिए बस इस, बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.